जय हिंद दोस्तों, मैं sub inspector sweta। आज की वीडियो में हम बात करेंगे डे 14 के होमवर्क के ऊपर। आप लोगों को डे 13 तक का होमवर्क बहुत पसंद आया है, किसी का कोई ज़्यादा डाउट नहीं है तभी आपने कमेंट करिए, उतना पूछा नहीं है, मतलब आप लोगों को सारा बात मेरा समझ में आ रहा है। लगभग हम लोग का वर्क देखिए ख़त्म होने वाला है, अभी हमारा 14 डेज वर्क चला है और किताब का हर हिस्सा लगभग कंप्लीट होने वाला है, आधा से ज़्यादा कंप्लीट हो गया है। देख के बहुत अच्छा लग रहा है कि हाँ भाई 14 डेज़ में हम लोग कवर कर लिए। सोचिए अभी हमारे पास कितना सारा दिन बचा हुआ है, हम लोग रिपीट एंड रिपीट कवर कर सकते हैं ना। बस एक ही हिस्सा है जो बहुत स्लो मोशन चलेगा, वो है करेंट, क्योंकि आप करंट से डर रहे हैं, दैट्स वाई करंट स्लो चल रहा है। ठीक है, जो ये मत सोचिए कि करंट का हम दो पेज तीन पेज करा रहे हैं तो इतने दिन में कवर होगा कि नहीं। हम पूरा देख लिए हैं कि कितना पेज है, कितने दिन में कराना है, इसमें क्या छांटना है। तो करंट को लेकर आप एकदम निश्चिंत हो जाइए, पूरा करंट कवर कराना मेरी जिम्मेदारी है। ठीक है, अब चलिए बात करते हैं आज के वर्क के ऊपर। मिडल हिस्ट्री है आज, इंडियन Geography है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, करंट एंड टेस्ट है। ठीक है, तो मिडल हिस्ट्री में हम अपना नोट्स आप लोगों को दिए ही हैं। तो मिडल हिस्ट्री में हम अपना आपको नोट्स दिए हैं जहाँ पे आप अब तक कंप्लीट कर चुके हैं। मात्र 11 पेज का नोट्स था। उसके बाद मुगल काल मेरा बचा हुआ था मिडल हिस्ट्री में, वो हम आपको दे दिए हैं। मिडल हिस्ट्री से क्वेश्चन कितने आने वाले हैं? तीन आने वाले हैं क्वेश्चन मिडल हिस्ट्री से, जिसमें दो तो कंफर्म मुगल काल ही ले जाएगा, एक जाएगा सल्तनत काल में। मुगल काल का पेज हम भेज चुके हैं, उसका पीडीएफ भी डाल चुके हैं। ठीक है, तो मुगल काल को भी अब ये दो दिन लगातार मिडल हिस्ट्री चलेगा, उस दौरान में मुगल को भी खत्म, मतलब हम लोग का मॉडर्न हिस्ट्री लग पूरा तरह से समाप्त। अब हम लोग उसको रिपीट करेंगे, बस कल वाला और एक होमवर्क आएगा, उसके बाद मिडल हिस्ट्री खत्म, अब रिपीटेशन में आ जाएंगे लोग। सब लोग अच्छे से वर्क कीजिए, इसमें हमको पेज बताने की ज़रूरत नहीं है कि आप यहाँ से यहाँ तक कर लीजिए, यहाँ से यहाँ तक। आप अपने अनुसार अपना पेज देखिए, कितना आप लोगों से याद हो रहा है, अपने अनुसार उसको रखिए, क्योंकि हिस्ट्री को ज़्यादा टफ मत दीजिए। हम अपना नोट्स दे ही दिए हैं, उसके हिसाब से बस वर्क करते चलिए उस पर। ठीक है, एक इसी को आसान समझ के एक साइड वर्क रखिए, अब बाकी सब पे ज़्यादा टाइम देखते हुए मेहनत कीजिए बाकी सब पे, क्योंकि हिस्ट्री तो भाई मिल गया है, अब उसी में से आ जाना है, तो निश्चिंत रहिए उसको लेकर। हिस्ट्री को लेकर तो सोचना ही है, जितना नोट्स दे दिए हिस्ट्री उसमें से आ जाना है, बस एक राइटर्स के नाम देने हैं मुझे, उसके बाद हिस्ट्री का समाप्त, हिस्ट्री में अब कुछ नहीं देना है। इंडियन Geography में हम दे रहे हैं 6.9 चैप्टर खनिज संसाधन और 6.10 ऊर्जा संसाधन। ये हम क्राउन से देंगे आप लोगों को। ये रही क्राउन की किताब, क्राउन से हम इस चैप्टर को देने वाले हैं 6.19 खनिज संसाधन और ऊर्जा संसाधन। इसको हम कलर करके भेज देते हैं। पहले भी जो भी Geography में हम दे रहे हैं, देख रहे हैं कितना कम कलर कर रहे हैं हम, हर हिस्से को कलर करके आप लोगों को दे दिए कि भाई ये पढ़ लीजिए, वो पढ़ लीजिए। आप लोगों को मज़ा आ रहा होगा कि भाई इतना पॉइंट छाँट छुट के मिल गया। जब हम लोग, जब मैं खुद पढ़ रही थी ना तो भरोसा नहीं होता था कि एक काम करते हैं सब याद कर देते हैं, सब याद के चक्कर में ना बाद में कुछ नहीं आता था, और फिर दिमाग में डिप्रेशन आता था ये मेरा Geography तो कंप्लीट ही नहीं हुआ।
इस तरह हम आपको दे दे रहे हैं कि भाई ये ये इंपॉर्टेंट है, अगर आप मुझ पर भरोसा करते हैं तो उसी इंपॉर्टेंट हिस्से को याद करते हुए चलिए। पहले तो पूरी बुक की रीडिंग लगाइए, रीडिंग देना बहुत ज़रूरी है। जब आप रीडिंग ही नहीं करेंगे तो समझेंगे कैसे, है ना। पहले रीडिंग कर लीजिए और जो मैंने कलर किया हुआ हिस्सा है उसको बस याद कर जाइए, कोई भी दिमाग लगा के याद कर जाइए, एटलस का सहयोग लीजिए, एटलस को देखते हुए याद कर जाइए। खनिज संसाधन अच्छा चैप्टर है और मेरे हिसाब से पकाऊ भी चैप्टर है। इसमें मुझे फालतू का याद करना पड़ता है कि भाई राजस्थान के क्षेत्र में कहाँ से क्या मिलता है, मध्य प्रदेश से क्या मिलता है, कौन सा उत्पादन क्षेत्र है, कौन सा भंडारण क्षेत्र है। तो ये थोड़ा मुझे पकाऊ लगता है, इसको रटना पड़ता है, इसका कोई खास उपाय नहीं है, इसको रटना पड़ता है। तो बस उसी तरह इसको बस याद कर लीजिएगा। याद करने का तरीका लिखना, कितनी बार बताया ना मैंने, याद करने का सही तरीका है लिखना। आप लिखेंगे आपको याद होगा, आप नहीं लिखेंगे तो भाई रटते जाइए, कुछ नहीं होने वाला है, समय कटेगा और कुछ नहीं होने वाला है। तो भाई लिखिए, लिखेंगे तो याद होगा। फिंगर का प्रयोग कीजिए। जब एग्ज़ाम में इतना बड़ा जॉब ही मिलने वाला है तो आप लिखने का हैबिट नहीं बनाएंगे। हाँ, एक एक कमेंट मुझे आया था कि नोट्स नहीं है, पेज नहीं हमारे पास, तो भाई भट्टी लेकर ना दीवार पे लिखिए, ठीक है, मिट्टी पे लिखिए अगर पेज आपके पास नहीं है, क्योंकि सब लोग वैसे पढ़ा है, किसी समय में हम भी वैसा किए हैं। तो कोई भी सुविधा उपलब्ध कराइए अपने पास और बस उसको लिख के याद करने की कोशिश कीजिए, और कोई उपाय नहीं है याद रखने के लिए, ठीक है। तो इंडियन Geography आपको समझ में आ गया, मैंने क्या दिया, किस बुक से दिया है, क्राउन से दिया है, हम लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। केमिस्ट्री हम दे रहे हैं लेसन नाइन ल्यूसेंट से, ठीक है, ल्यूसेंट से लेसन नाइन दे रहे हैं। ये भी अब एकदम ख़त्म होने वाला है केमिस्ट्री का भी हिस्सा। कलर करके हम आपको पेज भेज ही देते हैं। लेसन नाइन कार्बन और उसके यौगिक चैप्टर है, ठीक है, जहाँ पे आपको हीरा के गुण, ग्रेफाइट, ये पे संतृप्त हाइड्रोकार्बन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं। अगर ये सब बाउंसर जा रहे हैं, बहुत लोग के साइंस नहीं अच्छे होते हैं या भूल चुके होते हैं, तो वो प्लीज़ जाए इस चैप्टर का नाम डाले नेट पर और खोले और पढ़ ले, हो गया साइंस क्लियर। साइंस में कुछ हुआ थोड़ी है। आज एक चैप्टर मिला, उस एक चैप्टर को आपको नेट पे खोल के पढ़ लेना है और समझ जाना है। ज़्यादा बड़का रूप में नहीं पढ़ना है, बहुत छोटे रूप में पढ़ना है, जितना इसमें लिखा हुआ है उस छोटे रूप में ही पढ़िएगा, क्योंकि साइंस का लेवल बीपीएससी तक में कुछ नहीं है, तो SI में क्या होगा भाई, SI में क्या होगा। साइंस का लेवल बहुत डाउन रहता है। केमिस्ट्री से तो आप देखे ही थे, केमिस्ट्री एनालिसिस के दौरान कितना क्वेश्चन पूछा था 2019 में दो, और फिर इन सेकेंड सिटिंग में गायब ही था केमिस्ट्री। तो ये तो केमिस्ट्री का लेवल है। तो आप इस केमिस्ट्री के लेवल को जांच करते हुए सोचिए कि कैसे आपको पढ़ना चाहिए। बहुत ऊपर ऊपर से क्वेश्चन देखना है। एग्जामिनर भी जानता है कि भाई कंपटीशन में बैठने वाला आदमी जो है उसको सब चीज़ पढ़ कर आना है, तो सब चीज़ को कैसे पढ़ेगा, जब हर चीज़ को हल्का हल्का कवर करेगा तभी ना कि हर चीज़ में प्रोफेसर बन जाएगा।
प्रोफेसर की तरह पढ़ेंगे हर सब्जेक्ट को तो नहीं होने वाला है। कुछ सब्जेक्ट को प्रोफेसर की तरह पढ़ना है, पॉलिटी, Geography, History सबको लगभग पढ़ना है, ठीक है, लेकिन साइंस में केमिस्ट्री को नहीं पढ़ना, जहाँ फिजिक्स में बहुत अच्छे से पढ़ना है, केमिस्ट्री का हिस्सा को नहीं देता है, नहीं पढ़ेंगे। जब देगा तो देखेंगे, मेंस में जब देगा तो उस वक्त देखेंगे, पर पीटी में कैसे दे रहा है उसी हिसाब से सोचिए। बस ये चैप्टर मिला, इसका नहीं समझ में आ रहा है, वीडियो पे जाइए, हर एक वर्ड पे हल्का हल्का छोटा छोटा चार मिनट पाँच मिनट का वीडियो नेट पे दिया रहता है, उस वीडियो को बना जाइए, मतलब देख जाइए, ठीक है। और नहीं समझ में आ रहा तो उसको लिखिए, याद कर जाइए, कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा सा मेहनत करना है, ठीक है। वर्क करेंगे तो होगा। तो केमिस्ट्री में ये चैप्टर है, इसको ल्यूसेंट से कवर कर लीजिएगा। जो लोग क्राउन से किए हैं तो भी बात नहीं है, और जो लोग बीपीएससी के प्रिपरेशन कर रहे हैं साइंस के लिए वो भी लगभग यही करेंगे, क्योंकि बीपीएससी का साइंस तो सेम ही है भाई, सेम टू सेम है। मैथ्स में आप ट्रेन चैप्टर बना जाइए, ट्रेन का एकदम सिंपल सिंपल लेवल जो क्वेश्चन आते हैं वो चैप्टर, बस ज़्यादा भारी नहीं। मैथ्स में भी आपको वीडियो से कंप्लीट करना है, जिनकी मैथ्स वीक होगी, और जिनकी मैथ्स अच्छी है तो भी हाथ बैठाएंगे भाई, आपको हाथ बैठाने से ही होगा, क्योंकि एग्जाम में ना ये आँख काम नहीं करने वाला है, आपका हाथ काम करने वाला है। एग्ज़ाम हर दिन अपने आप में समझिए कि आज मेरा पेपर है और मैं पेपर देने बैठा हूँ, सिर्फ आँख झांकने नहीं बैठा है, ठीक है, तब कुछ होने वाला है। तो दोनों का पेपर इस बार और अच्छा खासा रिजल्ट के बाद ही सिलेक्शन होगा। आप लड़की हो लड़का हो आरक्षण में हो कोई मैटर नहीं करता, कंपटीशन ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं, देना होगा। तो बस जितना दिया जा रहा है उतना कवर कीजिए, उससे कम में मत सोचिए, ठीक है। और आपको इसमें स्पीडी का मॉडल सेट हम बोलते हैं याद करने के लिए ना, तो जहाँ तक स्पीडी के मॉडल सेट में चार आप बढ़े हैं तो चार और मॉडल सेट आप लोग इसमें ऐड करके आगे बढ़िए। वहाँ वन लाइनर क्वेश्चन अच्छे होते हैं, उसको बना के, बनाना क्या, उसको बस याद कर जाना है, उसको बस वन लाइनर की तरफ पढ़ जाइए, समझ में आ जाएगा। लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि स्पीडी से हो जाएगा, भाई मेरी साइंस अच्छी थी तो मैंने स्पीडी का क्वेश्चन बस पढ़ लिया। जिसकी साइंस अच्छी है तो स्पीडी के क्वेश्चन को पढ़ के समझ सकता है तो उससे तैयारी कर सकता है, और जिनकी साइंस वीक है वो सिर्फ स्पीडी से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब वो एग्जाम में बैठेंगे ना तो स्पीडी का जो वन लाइनर वाला क्वेश्चन है ना, आपस में ना आटा बन जाएगा, ठीक है, सब मिक्स हो जाना है। तो वहाँ वो दिमाग नहीं लगाएंगे कि स्पीडी के वन लाइनर का क्वेश्चन याद कर लेते हैं, क्योंकि एक ही जैसे क्वेश्चन आएगा, कोशिका कौन सी से बनी होती है, कोशिका का ये क्या है, कोशिका का वो क्या है, एक ही कोशिका का कई कहानी बन जाएगा, अब वहाँ हो जाएगा कचरा। इसीलिए जिनकी साइंस वीक है उनको ल्यूसेंट से पढ़ना है, नहीं समझ में आया तो वीडियो का सपोर्ट लेना है, और तब उसके अलावा एक्स्ट्रा में स्पीडी को पढ़ना है कि भाई अच्छे क्वेश्चन के कलेक्शन रहते हैं तो मेरे कंप्लीट हो जाए। अभी तक महेश वर्णवाल को हमने ऐड नहीं किया है क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी, ऑलरेडी बुक का लोड्स है, नोट्स का लोड है, अब एक और को क्या ऐड करें, इसीलिए नहीं लिए। ज़रूरत पड़ेगा तो लेंगे, अगर उसका भी कुछ हिस्सा अच्छा लिखा है जो इन सब में ना मिले तो मैं हम ज़रूर लेते हैं। अगर मैंने अपना हिस्ट्री में नोट्स नहीं दिया होता ना तो महेश वर्णवाल को हम ऐड करते, लेकिन मैंने अपना नोट्स दे दिया ना, इसलिए महेश वर्णवाल एकदम हट गया।
नहीं दिए होते तो वो ऐड होता। अब बाकी Geography पॉलिटी का लेवल कुछ नहीं है, इसीलिए Geography पॉलिटी हम क्राउन से लेके चल रहे हैं। आप एक्स्ट्रा बुक अभी नहीं ऐड कीजिए। घटना चक्र पे मेरा कोई एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन सुने हैं कि वो किताब बहुत अच्छी है। अगर उनसे भी कुछ लोग कर रहे हैं और आपको समझ में आ जा रहा है और जो मैं दे रही हूँ वर्क वो घटना चक्र में मैच कर जा रहा है, तो वो भी बुक आपके लिए अच्छा है। कंप्लीट करना है आपको अच्छे से। चलिए अब करेंट के ऊपर बात करते हैं। करेंट में हम पेज नंबर 11, 21 और 22 दिए हैं और पीछे के पेज से भी दिए हैं 75 76। अब देखा जाए इसमें क्या है। पेज नंबर 21 एंड 22, 21 में है 21 में विश्व में प्रमुख पद और नियुक्ति, ये हम दे रहे हैं आप लोगों को एडुटेरिया से, सलाना वाले से। भारतीय मूल के व्यक्ति कलर कर चुके हैं हम ऑलरेडी आप लोगों के लिए। देखिए कितना कम कवर किए हैं, इतना कंठस्थ कर लेंगे ना भाई तो बहुत है। और बीपीएससी वाले सुन लीजिए, उनको ये याद करना होगा आई थिंक टोटल। SI वाले तो इतना करके चल सकते हैं, बीपीएससी वाले नहीं। बीपीएससी के पेपर का जो मैंने करंट देखा था उसमें ये देखे थे कि जो साइडर लोग के नेम होते हैं ना, उनका डिपार्टमेंट पूछ लेता अच्छा खासा, और वो मैं एग्जाम में भूल रही थी, इसीलिए हम बोले कि उनको ये पूरा कवर करना है। SI में आई थिंक इस ना के बराबर है ये, ये हिस्सा, तो भी हमें हल्का दे दिए हैं इससे। फिर 22 है, उसमें भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। 22 में एशिया में देखिए, एशिया छोड़ना नहीं है भाई, एशिया से ही SI बनता है, तो एशिया को तो छोड़ ही नहीं सकते, इसको हल्के में नहीं ले सकते हैं। तो एशिया को कवर करना है, बीपीएससी और ज़्यादा लोग कवर करेंगे, ठीक है। ये हम SI को लेकर ज़्यादा कलर किए हैं, बीपीएससी इसमें अपना ऐड कर सकते हैं। तो SI वाले एशिया पूरा करेंगे, बाकी 2-3 साइडर दिए हैं जो ज़रूरी हल्का फुल्का लगा मुझे, लेकिन इसमें कोई कंजूसी नहीं। वो नहीं होता राज्य राजधानी एगो पूछता है, एक मुद्रा पूछ सकता है, तो वो यही पूछ सकता है। वो उतने सारे बच गए एशिया में, उतने सारे देश है ना, उतने चीज़ों से अब बच गए, क्योंकि करंट में है, कुछ हुआ होगा उसी हिसाब से दे दिया गया है, तो उतना सारे याद करने से हम बच गए, इतना कर लेना है, इसको नहीं छोड़ना है। यहाँ से 1-2 नंबर रखा हुआ है। पेज नंबर 75 देख ले क्या है इसमें। हाँ, राष्ट्रीय घटना चक्र है, अभी हम आपके लिए कलर कर ही रहे थे पढ़कर कि इम्पोर्टेंट, इसमें इम्पोर्टेंट लाइन क्या है जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं। इसमें 2 पेज दिए हैं, 75 एंड 76, ठीक है। ऐसे ही 4 पेज 5 पेज कवर करते हुए हम लोग करेंट को आराम से 30 डेज में कंप्लीट कर देंगे। और करेंट तो एवरी डे है, तो करंट तो ख़त्म हो ही जाना है, करंट तो लैप्स हो नहीं रहा है। तो करंट को लेके इतना ज़्यादा हवा ना बनाए, ज़्यादा विचार ना करे, बस पूरा वर्क कर ले और उसके बाद रिवीजन करने बैठे। आप जो भी पढ़ रहे हैं रिवीजन ज़रूरी है, आप रिवीजन नहीं करेंगे सब चिड़िया उड़ जाएगी भाई, कुछ नहीं होने वाला है। आप रिवीजन कीजिए, ग्रुप स्टडी कीजिए, एक दूसरे को सुनाइए, कोई उपाय कीजिए, तभी होने वाला है, ठीक है। और ग्रुप स्टडी में ज़्यादा ज्ञानी मत बनिए। कई बार ग्रुप स्टडी होता है तो उसमें बहुत लोग ज्ञान बटोरने वाले बहुत ज़्यादा ज्ञान दे देते हैं और ग्रुप स्टडी ख़राब हो जाती है। जितना दिया जा रहा है ना ग्रुप स्टडी में उतना ही कीजिए, ये सब बराबर में रहे, सबको एक साथ लेके चलिए, तब अच्छा होगा आपका ग्रुप स्टडी, ठीक है। तो करंट में हम ये दे दिए हैं, राष्ट्रीय घटना चक्र का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हम करके आपको भेज देते हैं। किसमें भेजेंगे हम आप? टेलीग्राम पे हम आपको भेजते हैं। टेलीग्राम का चैनल का नाम है SI Sweta, उस पर हम अपना सारा पीडीएफ भेज देते हैं और वहाँ से आप पीडीएफ लेके तैयारी अपना कंटिन्यू करेंगे। फिर अगला हम आपको टेस्ट दे रहे हैं। टेस्ट हम अपने विद्यासागर के देते हैं, आप लोग के पास भी जो भी टेस्ट है आप उससे दे सकते हैं। कमेंट आया था कि जो विद्यासागर का हम टेस्ट देते हैं वो थोड़ा टफ है, तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि बाकी बच्चे लोग भी बना रहे हैं, एक्चुअली बाकी स्टूडेंट भी बना रहे हैं, तो उनके लिए तो वो टफ नहीं है, बिहार के लेवल का ही है। आप थोड़ा अपनी मेहनत को बढ़ाइए। जितना मैंने वर्क दिया है ना, आपने ईमानदारी से फॉलो नहीं किया है। अगर आपने फॉलो किया होता ना तो वो टेस्ट बनता, क्योंकि हम लोग मात्र 14 डेज़ के अंदर सारे बुक को कवर कर चुके हैं लोग। हमको खुद ही विश्वास नहीं हो रहा है। जब हम आज देख रहे थे कि अब कितना बचा है, तो बहुत कम हिस्सा बचा हुआ है, बहुत कम। अब ख़त्म होने वाला है सारा वर्क। अब फिर जब रिपीट में चलाएंगे इसको तो वापस से थोड़े वर्क को बढ़ा के अब चलाएंगे। अब रूटीन थोड़ा और लंबा करेंगे, क्योंकि अब रिवीजन में ना वो चलेगा, अब तो बस कुछ दिन में ख़त्म हो जाना है, अब वो रिवीजन में चलेगा। तो थोड़ा जो दे रहे हैं उसको आप अच्छे से कवर करने में लग जाइए, कोई कंजूसी मत कीजिए भाई। करियर है, करियर से कैसा खिलवाड़। सब लोग आपको देख रहा है, आपका परिवार, आपके आसपास के लोग, या आपके अंदर का बैठा हुआ मन जो बचपन से आपके मन में बैठा हुआ कि उसको कुछ करना है। एक ख्वाब बचपन में उसने सोचा था तभी ना उसने करने के लिए ये कदम उठाया। कितने को मारोगे आप, है ना? अजीब हो जाएंगे जब हम अपने सपने को ही नहीं पूरा कर पाएंगे तो हम क्या रहेंगे, कुछ नहीं। तो डिसाइड आज करना है, ये नहीं है कि आप कर नहीं पा रहे तो आप कुछ और कर ले, ऐसा कुछ नहीं है। नहीं कर पा रहे हैं तो डिसाइड करके कुछ और करने के बारे में सोचिए, या तो करना है तो पूरा करना है 100%। परिस्थितियां सबके साथ लगी रहती है भाई, जो परिस्थिति का बहाना देता है ना उसको तो कुछ करना ही नहीं है, तब भी उसके पास बहाने हैं। तो परिस्थितियों को गोली मारिए और अपने आप पे लग जाइए कि भाई कुछ भी है हम हैं। एक बार हम बन गए ना, आपके साथ मैजिक जैसा फील होगा। वो मैजिक वाला लाइफ अगर जीना है तो आज पढ़ लीजिए। आज पढ़ेंगे तो फ्यूचर आपका मैजिक बन जाएगा, आज नहीं पढ़ेंगे तो फ्यूचर आपका क्या बनेगा वो आपके हाथ में है, उसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। मेहनत इतना कीजिए कि पेन चलाना पड़े, नहीं तो करने के लिए बहुत बड़ा बड़ा मेहनत है, बहुत बड़ा बड़ा मेहनत वाला वर्क है, लेकिन उसमें क्या मिलता है। तो बस यही सोचते हुए पढ़ाई पे अपने आप को ठानिए और भरोसा कीजिए कि जो मैं पढ़ रहा हूँ मुझे याद हो रहा है। और कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।